हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आप सभी लोगों को धनतेरस पर्व की अनंत बधाई, हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं तेरह नवंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार सतहत्तर मास चल रहा है कार्तिक का, तिथि कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी की तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र चित्रा, योग है प्रीति और करण है गर। और व्रत पर्व और त्योहार की अगर बात करते हैं तो प्रदोष व्रत, मास शिवरात्रि, काली चौदस के साथ साथ धनत्रयोदशी का पर्व आज मनाया जा रहा है। तो ये बा, ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की, और आज का राशिफल बहुत ही खास होगा। धनतेरस के दिन राशि के अनुसार आपको क्या उपाय करना चाहिए जिससे धनवर्षा हो और खुद कुबेर देवता आपके ऊपर अपना खजाना लुटाएं, ऐसा उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। इसी दिन से दीपावली का पर्व भी आरंभ हो जाता है। इस पर्व पर भगवान धन्वंतरी की पूजा का विधान हमारे शास्त्रों में बताया गया। तंत्र शास्त्र के अनुसार यदि इस दिन राशि अनुसार कुछ विशेष तांत्रिक उपाय किए जाएं तो साधक को धन लाभ होने के योग बनते हैं और खुद कुबेर देवता आप पर अपना खजाना लुटाते हैं। ये उपाय बहुत ही सरल, बहुत ही चमत्कारी हैं। तो इन उपायों को अगर आप करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। अगर आपने धनतेरस पर राशि अनुसार कुबेर भगवान की पूजा कर ली तो आपको कुबेर का खजाना मिल सकता है और आपकी किस्मत भी खुल सकती है, क्योंकि कुबेर देवता राशि अनुसार पूजा से प्रसन्न होते हैं। राशि अनुसार पूजा से आपके सितारे भी बदल सकते हैं। धनतेरस पर धन के देवता कुबेर जी की पूजा की जो विशेष तिथि है, इस दिन राशि अनुसार अगर कुबेर देवता की पूजा का उपाय कर लिया जाए तो आपको धन संपत्ति का खजाना आपके हाथ लग सकता है। आइए जानते हैं क्या है ये उपाय, कैसे आप इसका लाभ ले सकते हैं। तो सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि के जातक लोगों को कुबेर भगवान की पूजा के लिए लाल फूल का उपयोग करना चाहिए। इस लाल फूल में इत्र डाल करके कुबेर देवता को आप चढ़ाएं। साथ ही साथ तांबे के दीपक में आपको दीप जलाना चाहिए। धनतेरस के दिन शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर तेल के दीपक में दो काली गुंजा डाल करके आपको दीपक जलाना चाहिए। साल भर आर्थिक अनुकूलता बनी रहेगी और उधार दिया हुआ आपका अपना पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों को अबीर, गुलाल और मोगरे के फूल कुबेर भगवान को चढ़ाना चाहिए और चांदी का दीपक अगर पूजा स्थान में आप लगाते हैं तो आपको फायदा अच्छा मिलता है। पीपल के पांच पत्ते ले लीजिए और इन पत्तों को पीले चंदन में रंग करके बहते हुए जल में प्रवाहित करें। ऐसा करने से आपको संचित धन जो है लगातार आपका बढ़ता रहेगा, सेविंग्स बढ़ती रहेगी और अचानक जो धन खर्च होता है वह खर्च होना बंद हो जाएगा और आप मालामाल होते रहेंगे। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोग केवड़े का इत्र कुबेर देवता को समर्पित करें और हरे कांसे का दीपक लगाएं। बरगद के पांच फल लें और इन फलों को लाल चंदन में रंग करके एक नया लाल वस्त्र में कुछ सिक्के के साथ बांध करके इसे अपने धन रखने के स्थान पर इस पोटली को आप रख दें या दुकान में बांध करके किसी कील से लटका दें। ऐसा करने से आप पर लक्ष्मी जी प्रसन्न होंगी और पूरे साल भर आपको धन लाभ मिलता रहेगा। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोग अपनी राशि के अनुसार कुबेर देवता को कच्चा दूध और गंगा जल चढ़ा करके चांदी का दीपक जलाएं। धनतेरस के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के समीप तेल का पंचमुखी दीपक आपको जलाना चाहिए। ऐसा करने से आपको अचानक धन लाभ के योग बनने लगेंगे। सिंह राशि के लोग जल में गुड़ डाल करके उस जल से कुबेर देवता का अभिषेक करें, तांबे का दीपक लगाएं और गुलाब के फूल समर्पित करें। धनतेरस के दिन से गाय को रोज हरा चारा डालने का नियम आप बना लें तो आपके कारोबार में जो बार बार हानि होती है या घर में जो बरकत नहीं होती मेहनत करने के बावजूद भी, ऐसा करने से वो नुकसान की स्थिति से आपको बचाव, सुरक्षा मिल जाएगी और लाभ में और बरकत में लगातार निरंतर आपके लिए वृद्धि होने लग जाएगी। <clears throat> कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों को धनिया और अबील अबीर और गुलाल जो है वह कुबेर देवता को चढ़ाना चाहिए। इत्र लगा करके चांदी का सिक्का कुबेर देवता को समर्पित करें। धनतेरस के दिन दो कमल गट्टे लेकर के उसे मां लक्ष्मी के मंदिर में चढ़ाएं तो उनके जीवन में आर्थिक स्थिरता जिनको नहीं मिलती है वह आर्थिक स्थिर अस्थिरता जो है वह समाप्त हो जाएगी और जीवन में उन्नति और स्थिरता का आपको फिर लाभ समझ में आने लगेगा, उसका अंतर आपको दिखने लगेगा। तुला राशि। तुला राशि के जातक लोगों को भी सुगंधित इत्र कुबेर देवता को चढ़ाना चाहिए और सफेद पलाश के फूल चढ़ाएं। पूजा के बाद चांदी का दीपक जलाएं। धनतेरस के दिन शाम को माता लक्ष्मी के मंदिर में नारियल चढ़ाएं। इस उपाय को करने से आपकी हर प्रकार की आर्थिक समस्याओं से आपको मुक्ति मिलेगी। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोग गुलाब के पुष्प से भगवान कुबेर की पूजा आराधना करें। तांबे के दीप में घी डाल करके दीपक लगाएं और गूगल की धुनी दें। धनतेरस के दिन शमशान में जा करके कुएं का जल ला करके किसी पीपल के वृक्ष पर चढ़ाएं तो कर्ज से मुक्ति मिलती है और जीवन में खुशहाल आपको खुशहाली आने लग जाती है। धनुराशि। धनुराशि के लोग कुबेर देवता को हल्दी और केसर चढ़ाएं। पूजा के बाद पीली मिठाई का भोग लगाएं और दीपक जलाएं। धनतेरस के दिन गूलर के ग्यारह पत्ते और मौली को बांध करके ग्यारह पत्ते को मौली से बांध करके किसी वटवृक्ष पर बांध दें तो आपकी आर्थिक स्थिति दिनों दिन मजबूत होती चली जाएगी। मकर राशि। मकर राशि के लोग कुबेर देवता को प्रसन्न करने के लिए पीले चावल, कुमकुम, सुगंधित फूल और पीली मिठाई का भोग लगाएं और तेल का दीपक जलाएं। धनतेरस के दिन आग की रुई का दीपक शाम के समय किसी तिराहे पर रखें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक समस्या दूर होगी और आपको धन लाभ निरंतर मिलता रहेगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कुबेर देवता को प्रसन्न करने के लिए कुशा और गंगा जल से कुबेर भगवान को स्नान कराएं और मिठाई का भोग लगा करके सरसों के तेल का दीपक आपको जलाना चाहिए। धनतेरस की रात में पूजन करने वाले स्थान पर रात्रि जागरण करें। ऐसा करने से आपका जीवन स्थायी और आपके जीवन में सुख समृद्धि लगातार निरंतर आती रहेगी। <clears throat> मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों को कुबेर देवता को प्रसन्न करने के लिए पीले कपड़े, केसर और हल्दी चढ़ाना चाहिए। फिर इत्र लगा करके गाय के घी का दीपक जलाएं। मीन राशि वाले जातक लोगों को धनतेरस के दिन केले के दो पौधे लगाने चाहिए और उनकी सेवा करनी चाहिए, उनकी देखभाल करनी चाहिए। लेकिन कभी भी उन पौधों के, उन पर्टिकुलर दो पौधों से जो फल उत्पन्न होते हैं वो आपको खाने नहीं चाहिए, ग्रहण नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से व्यापार व्यवसाय में जो भी शिथिलता है, जो व्यापार प्रगति नहीं कर रहा, व्यापार रुक गया है, उन्नति नहीं हो रही है, कारोबार नहीं चल रहा है, वो सारी बाधा दूर हो जाती है और धन लाभ के योग आपके लिए बनने लगते हैं। तो दोस्तों, ये तो बात हम लोगों ने जानी कि किस प्रकार आपको धनतेरस पर राशि अनुसार कुबेर देवता की पूजा आराधना के लिए विशेष उपाय और टोटके करने चाहिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं धनतेरस के चमत्कारी टोटकों के बारे में। मंत्र और उपाय आपको बताऊंगा जो आपको करोड़पति बना सकता है। धनतेरस पर धन कमाने के सबसे सस्ते और सरल उपाय बताऊंगा। धनतेरस पर यह उपाय अगर आप आजमाते हैं तो आपको इनसे मनचाहा परिणाम जो है जीवन में प्राप्त हो सकता है। धनतेरस के कुछ आसान से टोटके आपके लिए मैं लेकर के आया हूं जो आपकी जिंदगी में आ रही धन संबंधी परेशानियों को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। शास्त्रों में ऐसा वर्णन है कि जो भी शुभ कर्म किया जाता है धनतेरस की तिथि में उसका तेरह गुना फल जातक को मिलता है। इसीलिए इसको त्रयोदशी के तिथि में मनाने का इस हमारे शास्त्रों में इस त्योहार को त्रयोदशी की तिथि से ही जोड़ा गया। वो तो आप कभी भी कर सकते थे, लेकिन त्रयोदशी की तिथि से जोड़ने का कारण ये था, उसका शास्त्रीय महत्व भी है, उसके पीछे की कहानी भी है, वो आप लोगों को पहले बता चुका हूं। और ऐसा कहते हैं कि त्रयोदशी की तिथि में इस उपाय को अगर आप करते हैं या जो भी शुभ काम करते हैं उसका तेरह गुना फल जातक को जीवन में प्राप्त होता है। तो पहला उपाय आपको ये करना है कि धनतेरस पर शाम ढलने के बाद तेरह आपको दीपक जलाने हैं, उसके पास तेरह लक्ष्मी कारक कौड़ियां रखनी है। फिर आधी रात के बाद ये कौड़ियां घर के किसी कोने में सुनसान जगह पे कच्ची मिट्टी वाले स्थान में गाड़ दीजिए। इससे अचानक आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। सायंकाल के बाद जब ये तेरह दीपक आप प्रज्वलित कर लें तब तिजोरी में कुबेर भगवान की फोटो रख करके या तिजोरी के ऊपर कुबेर भगवान की फोटो लगा करके आपको पूजा आराधना और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। आपको उनसे कहना है, श्रेष्ठ विमान पर विराजमान गरुड़मणि के समान आभा वाले, दोनों हाथों में गदा और वर धारण करने वाले, सिर पर श्रेष्ठ मुकुट से अलंकृत तुंदिल शरीर वाले भगवान शिव के प्रिय मित्र निधीश्वर कुबेर भगवान का मैं ध्यान करता हूं, उनको मैं प्रणाम करता हूं। और उनको ध्यान करते हुए आपको जो भगवान कुबेर का मंत्र है, मैंने बार बार अपने भगवान कुबेर के जुड़े हुए एपिसोड्स में ये मंत्र बताया है। ये मंत्र है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्याधिपतये धन धान्य समृद्धि में देही दापय दापय स्वाहा। इस मंत्र का आपको जाप करना है, एक बार उच्चारित करना है। इसके पश्चात कपूर से आरती करके मंत्र पुष्पांजलि समर्पित करें। इससे आपकी धन संबंधी समस्त परेशानियां दूर हो जाएंगी। त्रयोदशी के दिन तेरह दीपक घर के अंदर और तेरह दीपक घर के बाहर रखना चाहिए। इससे दरिद्रता, अंधकार और जीवन की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है।
धनतेरस के दिन अपने परिवार के सदस्यों के लिए सामान या उपहार खरीदें। बाहरी लोगों के लिए कोई उपहार आपको अगर किसी को देना है तो आप दे सकते हैं, भेंट कर सकते हैं। यदि आपके पास धन नहीं टिकता तो इस धनतेरस से दिवाली के दिन तक आप मां लक्ष्मी की पूजा के दौरान एक जोड़ा लौंग आप उनको जरूर चढ़ाते रहिए। धनतेरस के दिन यदि आप चीनी, बताशा, खीर, चावल, सफ़ेद कपड़ा आदि अन्य सफ़ेद वस्तुएं दान करते हैं तो आपको धन की कमी कभी नहीं होती और जमा पूंजी बढ़ने के साथ ही आपके कार्यों में आ रही बाधाएं जो है वो ये उपाय दूर करता है। धनतेरस के दिन किसी किन्नर को अवश्य दान देना चाहिए और उससे उसका एक रुपया उसके पास से मांग लेना चाहिए। यदि किन्नर आपको खुशी से वो सिक्का दे दे तो बहुत अच्छा होता है, अगर नहीं देता तो आप मांग सकते हैं, उसको आप आग्रह कर लीजिए कि मुझे आप अपने पास से कुछ पैसा दे दीजिए। इस सिक्के को अपनी तिजोरी या पर्स में रखने से कभी भी धन की कमी नहीं होती है। इस दिन यदि आप दरवाजे पर कोई भिखारी आ जाए, कोई जमादार या कोई गरीब व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ ना भेजें। यदि आप कुछ ना कुछ उसे दे करके भेजेंगे तो आपको ईश्वरीय कृपा अवश्य प्राप्त होगी। इससे माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं और सुख समृद्धि का आशीष आपको प्रदान करती हैं। इससे आपके हर कार्य में आपको अपार सफलता भी मिलती है। यदि आपको किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करनी हो तो धनतेरस पर उस पेड़ की आप टहनी तोड़ करके लाइए जिस पेड़ पर चमगादड़ बैठता हो। इस टहनी को ड्राइंग रूम में रखने से धन की प्राप्ति होती है, साथ ही समाज में प्रतिष्ठा बढ़ती है। तो कम से कम पाँच दिन तो इस टहनी को आप रखिए, जब वो सूख जाए तो उसे आप जल प्रवाहित कर दें। इस दिन आप किसी मंदिर में जाकर के केले का कोई पौधा या कोई सुगंधित पुष्प वाला पौधा लगाएं, जैसे कि जैसे जैसे ये पौधा हरा भरा हो और बड़ा होता रहेगा, आपके जीवन में जो भी कष्ट है, दुख है, वो जाएगा और समृद्धि आपके जीवन में आने लग जाएगी। धनतेरस के दिन किसी की बुराई न करें, इस दिन किसी से लड़ाई झगड़ा न करें, इससे घर में शांति और सकारात्मकता नहीं रहती। धनतेरस की पूजा से पहले और बाद में दक्षिणावर्ती शंख में जल भर करके घर के चारों कोने में थोड़ा थोड़ा छिड़कना चाहिए। इससे घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। इसके अलावा ये जल पूजा में शामिल लोगों पर भी छिड़कें, इससे आपका भी मन पवित्र होता है और आपके अंदर भी शुभ ऊर्जा का संचार होता है। अब हम लोग जानेंगे आसानी से उपलब्ध होने वाली पांच ऐसी सामग्री जो धनतेरस पर आपको धनवान बना सकती है। धनतेरस पर धन कमाने के उपाय हर कोई आजमाता है। आज मैं आपको पांच ऐसी चीजें बताने जा रहा हूं जो ना तो बहुत मुश्किल है इनको जुटा पाना, ना ही बहुत महंगे हैं और इनको खरीदने में कोई बहुत समय भी नहीं लगता। इन उपायों और इनसे की जाने वाली इन सामग्रियों से की जाने वाले उपाय जो है बहुत आसानी से किए जा सकते हैं और ये उपाय, ये सामग्री जो है बाजार में बहुत आसानी से उपलब्ध है। तो पहली चीज है नमक। धनतेरस पर नमक का नया पैकेट खरीदें। खाना बनाने में नया नमक का पैकेट जो है उससे ही आपको नमक प्रयोग करना चाहिए। इससे धन की आवक में वृद्धि होती है। घर के उत्तर पूर्व के कोने में थोड़ा सा नमक कटोरी अथवा छोटे डिब्बे में डाल करके आप रख सकते हैं। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होगी और धनागमन के योग आपके लिए बनने लगेंगे।
साबुत धनिया, धनतेरस के दिन साबुत धनिया खरीदें। पूरी रात लक्ष्मी जी के सामने साबुत धनिया रखे रहने दें। अगले दिन प्रातःकाल साबुत धनिया को गमले में आपको बो देना चाहिए। ये जब उगेगा तो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने का संकेत ये आपको प्रदान करेगा। अगर धनिए से हरा भरा स्वस्थ पौधा निकल जाए तो आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होती है। अगर धनिए का पौधा पतला और सामान्य हो या कमजोर हो तो आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर रहेगी, ऐसा आपको समझना चाहिए। और अगर धनिया बिल्कुल ना उगे तो समझ लीजिए कि आर्थिक परेशानियां जीवन में आने वाली हैं। धन कारक कौड़ी, धनतेरस के दिन कौड़ी खरीद करके घर में लाएं और अपार धन प्राप्ति के हेतु धनतेरस की रात्रि में उनका षोडशोपचार पूजन करके केसर के रंग से रंग करके कौड़ियों को पीले कपड़े में बांध करके तिजोरी में रख दें। आश्चर्यजनक रूप से घर में जो है धन के आगमन का रास्ता खुलने लगेगा। कमल गट्टे, घी में कमल गट्टे मिला करके लक्ष्मी माता को प्रसाद चढ़ाने से व्यक्ति राजा जैसा जीवन जीता है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त 108 कमलगट्टों की माला लक्ष्मी जी पर चढ़ाने से व्यक्ति को स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। धन और बरकत के लिए कमलगट्टे की माला घर में अवश्य रखनी चाहिए। साबुत गांठ वाली पीली हल्दी, धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त देख करके बाजार से साबुत गांठ वाली पीली हल्दी अथवा काली हल्दी को आप घर लाएं। इस हल्दी को कोरे कपड़े पर रख करके स्थापित करें तथा षोडशोपचार पूजन करके इसको धन रखने के स्थान में आप स्थापित करते हैं तो धन में वृद्धि होती है। तो ये जो पांच उपाय हैं धनतेरस में, आप चाहें तो इन पांच के पांचों को कर सकते हैं या इनमें से कोई भी दो तीन चार आप उपाय कर लें तो इनसे आपको सुख और ऐश्वर्य का, धन प्राप्ति का वरदान माता लक्ष्मी से प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें, जो chamatkari totke आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।